आपका आरपीएफ एसआई 2019, एक आपका RPF CONSTABLE 2019, ठीक है। और ये मेरे दो मेरे दोस्त ये दो क्वेश्चन वो क्वेश्चन हैं जो कि आपके जितने भी 2019 में एग्जाम हुए थे, ठीक है, जितने भी पेपर हुए थे आरपीएफ के और जितने शिफ्ट के एग्जाम में जो पेपर आया था उनमें हर यानी यही क्वेश्चन पूछा गया था हर एक प्रकार से, ठीक है, घुमा घुमा कर यही क्वेश्चन पूछा गया था, यानी यही क्वेश्चन था जो हर एक शिफ्ट के एग्जाम में यानी पेपर में आया था। देखो भी पहला क्वेश्चन क्या कहता है, पहला क्वेश्चन है मेरे दोस्त आपका, कांच के एक वर्गाकार टुकड़े का क्षेत्रफल सोलह इक्यासी सोलह सौ इक्यासी सेंटीमीटर है, जो एक मेज के ऊपर रखा है, जो एक मेज के ऊपर रखा है। कांच के टुकड़े और मेज की एक भुजा के बीच चौड़ाई 9 सेंटीमीटर है। मेज की मेज की लंबाई ज्ञात कीजिए। ऑप्शन आपके ये रहे, मेज की लंबाई पूछिए। देखो भी क्या कहा इस क्वेश्चन ने, इसने कहा है कि कि कांच के एक वर्गाकार टुकड़े का क्षेत्रफल कितना है, सोलह इक्यासी है। तो एक कांच का एक वर्गाकार टुकड़े का क्षेत्रफल है और इसका कितना दे रखा है, सोलह इक्यासी। अब ये जो है एक मेज के ऊपर रखा है, एक मेज के ऊपर रखा है, ये मेज के ऊपर रखा है, तो ऐसा मान लेते हैं ये ऊपर रखा है, तो आपकी ये रही मेज, ठीक है। पहले हमने मेज बना ली, बाद में ये बनाया है, ठीक। ये इसके क्या रखा है, ऊपर रखा है कांच, ये क्या है आपका कांच, कांच का टुकड़ा है, और ये आपकी क्या है, मेज है। इसने क्या कहा है कि मेज की लंबाई पूछिए, ये लंबाई कितनी होगी, ये आपसे ये दूरी पूछिए एल कितनी होगी, ये पूछिए आपसे लंबाई क्या होगी, ठीक है, यानी एल पूछिए आपसे क्या होगी। देखो यदि हमें, यदि ये जो आपका वर्गाकार कांच का टुकड़ा है, यदि हमें इसकी लंबाई मिल जाए, यदि हमें इसकी लंबाई मिल जाए तो इसकी लंबाई में हम क्या कर देंगे, ये जोड़ देंगे। और उसने ये कहा है, <clears throat> क्या कहा है कि सुनो जरा ध्यान से, कि मेज के ऊपर रखा हुआ है कांच के टुकड़े का और मेज की लंबाई की एक भुजा के बीच, एक भुजा के बीच जो चौड़ाई है 9 सेंटीमीटर है। तो मेरे दोस्त ये जो है आपकी ये, ये कितनी है, 9 सेंटीमीटर है। ये कितनी है, 9 सेंटीमीटर है। ऐसे भी कितनी होगी, 9 ही होगी। ये आपकी कितनी है, 9 सेंटीमीटर है। कितनी है, 9 सेंटीमीटर। अब क्या करना है आपको, सिर्फ कांच की एक भुजा निकाल लेनी है, यानी कांच की एक भुजा कितनी होगी। अब मेरे दोस्त ये बताओ कांच की, ठीक है, तो वर्ग का क्षेत्रफल कितना होता है, वर्ग का क्षेत्रफल आप जानते हो ए स्क्वायर होता है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, सोलह इक्यासी दे रखी है, यही तो ए स्क्वायर ही दे रखा है। ए का मान निकालेंगे तो कितना आएगा, सोलह इक्यासी क्या कर देंगे, रूट कर देंगे, तो ए की वैल्यू किसका होता है, ये होता है मेरे दोस्त आपका इकतालीस का वर्ग। किसका होता है, इकतालीस का, ठीक है, किसका होता है, इकतालीस का होता है। और ये आपको याद रखने हैं, वर्ग कम से कम आपके 50 तक याद, 40 तक याद होने चाहिए। और बाद में हमने ऐसी ट्रिक बताई हैं आपको जो बेहिसाब है। देखो जैसे इकतालीस का वर्ग निकालना है आपको, इकतालीस का, देखो इसी के, इसी का बताते हैं। तो इकतालीस का वर्ग क्या निकालने के लिए क्या करोगे आप, आपको कोई नंबर कुछ याद नहीं करना, कुछ भी, बस आपको दो संख्या देखनी है, एक आपको 50 और एक आपको 25, ठीक है, एक 50 और एक 25, दो संख्या देखनी है। ये बताओ इकतालीस जो है 50 से कितना कम है? आप बोलोगे 9 कम है, बस उस 9 को 25 से कम कर दो, तो 9 को 25 से कम करो कितना आएगा, कितना आएगा, 16 आएगा। कितना आएगा मेरे दोस्त, 16 आएगा, ठीक है। अब आपने कितना कम करा था, 9 कम करा था, उसका वर्ग लिख दो इक्यासी, ये आ गया, ठीक है। चलो उसे छोड़ो, ये आ गया आपका इक्यासी, यानी तो एक भुजा जो आ गई हमारी कितनी आ गई, ये मेरे दोस्त ये भुजा जो आ गई आपकी इकतालीस सेंटीमीटर है, ठीक, कितनी है, इकतालीस सेंटीमीटर। अब ये बताओ उसने क्या पूछा है हमसे कि मेज की चौड़ाई कितनी होगी। अब ये बताओ इकतालीस तो ये है, नौ ये है, नौ ये है, तो हम निकालेंगे मेज की चौड़ाई। मेज की चौड़ाई कितनी होगी, इकतालीस, इकतालीस प्लस नौ, उधर वाला प्लस नौ, कितना आएगा, इकतालीस और नौ कितना, पचास और नौ उनसठ। ये क्या है आपका आंसर। ऑप्शन कहाँ है आपका, option number B is the right answer, option number B is the right answer. देखो जरा यहाँ लो, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बस कुछ नहीं कहा, कांच के एक वर्ग का टुकड़े का क्षेत्रफल इसने हमें दे रखा था जो कि एक मेज के ऊपर रखा है, और उसने कहा कि कांच के टुकड़े के बीच और मेज के बीच जो चौड़ाई है 9 सेंटीमीटर है, तो आपको उस मेज की लंबाई बतानी है, चौड़ाई बतानी है कितनी होगी। हम जानते हैं कि 9 सेंटीमीटर दे रखा तो चारों तरफ ये भी 9 होगा, ये भी 9 होगा, ये भी 9 होगा, ये भी 9 होगा, ठीक। हमें क्या करना है, इसकी एक भुजा निकाल लेनी है। और ये क्या है, एक वर्ग है, तो वर्ग क्या क्या होता है, ए स्क्वायर, यहाँ से हमने निकाल लिया, भुजा कितना है इकतालीस, इकतालीस में 9 हम इधर को जोड़ेंगे, ये दूरी जोड़ने के लिए 9 जोड़ा, ये जोड़, इस दूरी को 9 जोड़ा, 9 ये हो गया, इकतालीस ये हो गया, 9 ये हो गया, कितना हो गया, नौ दूनी अठारह, अठारह इकतालीस कितना उनसठ, तो उनसठ क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। इसको रब कर देते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखो जरा, अगला क्वेश्चन पढ़ो जरा ध्यान से देखो, इसको मिटा देते हैं सबको, ठीक है। देखो भी अगला क्वेश्चन क्या है, और मेरे दोस्त ये क्वेश्चन तो आपका दोनों में पूछा जाएगा। एक ही व्यक्ति एक समबाहु त्रिभुजाकार मैदान की सतह पर 9 किलोमीटर, कितना 9 किलोमीटर प्रति घंटा और 18 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा करता है, उसकी औसत गति ज्ञात कीजिए, उसकी औसत गति ज्ञात कीजिए। देखो भाई कितना कितना चल रहा है, नौ चल रहा है और अठारह चल रहा है, इसकी औसत गति बतानी कितनी होगी औसत गति। देखो भाई एक तो चलता है वो नौ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, एक चलता अठारह से, ठीक है, नौ से अठारह से। कुल दूरी निकाल लेंगे, कुल दूरी के लिए क्या करेंगे हम, एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, अठारह आएगा। कुल दूरी के लिए क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा, अठारह आएगा। यदि हमें समय निकालना हो, उसका समय क्या निकालना हो, समय, ये क्या आपकी चाल, तो भाग करेंगे अठारह को नौ से, नौ दूनी अठारह, तो दो घंटे में चला होगा अभी वो अठारह किलोमीटर जब नौ की चाल से चलेगा तो, आप जानते हो। अब यदि ये चलेगा, कितना चलेगा, अठारह का अठारह, यानी एक घंटे में अठारह की चाल से चलेगा तो अठारह किलोमीटर ही जाएगा, सीधी सी बात है। प्रति घंटे ये चलेगा, कितना चलेगा, अठारह का अठारह, यानी एक घंटे में अठारह की चाल से चलेगा तो अठारह किलोमीटर ही जाएगा, सीधी सी बात है, प्रति घंटे की चाल से चलेगा तो। अच्छा, इसने क्या कहा है, उसकी औसत गति पूछी है, औसत गति यानी औसत चाल। तो औसत चाल बराबर आपने पढ़ा, क्या पढ़ा है, औसत चाल मेरे दोस्त आपने क्या पढ़ा है, एक सेकंड जरा देखो, औसत चाल क्या होती है, कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय, कुल समय। तो कुल दूरी कितनी है, कुल दूरी अठारह। लेकिन मेरे दोस्त ये दूरियाँ कितनी, यानी कितने बार में चली गई हैं, दो बार में चली गई हैं, क्योंकि एक ये है एक ये है, कितने कर गुणा कर देंगे, दो से गुणा कर देंगे। यदि तीन चालें होती तीन से गुणा कर देते, चार चालें होती चार से, पांच होती पांच से गुणा कर देते इसमें कुल में, ठीक है। कुल समय कितना लगा है, दो और एक तीन, तीन छंग अठारह, छह दूनी बारह, यानी बारह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल। औसत गति कितनी होगी इसकी, बारह किलोमीटर प्रति घंटे की, बारह किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। तो ऑप्शन कौन सा होगा आपका, आठ है, दस है, ये यहाँ ग्यारह नहीं, हाँ बारह आपका कितना है, बारह। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर मेरे दोस्त हो जाएगा। ये दो क्वेश्चन थे और ये इन दिए ऐसे क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। और ये जो क्वेश्चन है मेरे दोस्त आपके रेलवे के लिए वेरी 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 मोस्ट होने वाले हैं, क्योंकि आप जानते हो कि रेलवे में आपका एडवांस मैथ भी आता है, जो पिछला वाला क्वेश्चन एडवांस मैथ का था, ठीक है। क्षेत्रमिति अच्छे लेवल की पूछी जाती है, अच्छे आता है, तो इसलिए आपको फॉर्मूले याद कर लेने हैं। आज के लिए इतना ही, गुड बाय, गुड लक।